रविवार को कन्हान नदी में डूबे पांच युवाओं के शव देर सवेर ही सही पर हाथ आने लगे हैं। सोमवार की सुबह अरबाज उर्फ लकी का शव घटनास्थल गड़े घाट से 100 मीटर की दूरी पर स्थित मिला। वहीं शाम चार बजे के करीब कन्हान नदी से करीब 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित उनगांव में हाथ लगा। रविवार से सोमवार शाम तक कुल तीन शव बरामद हुए। हालांकि सोमवार शाम को उनगांव में शव मिलने की खबर सामने आने के बाद पहले तो शव को लेकर संभ्रम की स्थिति थी, लेकिन इस दौरान पुलिस निरीक्षक विलास काले ने खुद बीसीएन संवाददाता से फोन पर हुई बातचीत में बताया कि तीसरा शव मोहम्मद सिबतैन का होने की पुष्टि की। बहरहाल खबर लिखने तक हुई बातचीत में पुलिस निरीक्षक काले ने बताया कि देर रात खोजबीन जारी रहेगी और मंगलवार सुबह दोबारा तलाशी अभियान शुरू किया जाएगा। जब तक अन्य दो शव बरामद नहीं होते तब तक एसडीआरएफ स्थानीय गोताखोरों द्वारा तलाशी जारी रहेगी। प्रशासन इस मामले में पूरी सतर्कता बनाए हुए है, ऐसा आश्वासन भी पुलिस निरीक्षक विलास काले ने दिया। BCN NEWS के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।